साथियों नमस्कार। ज्ञान सिंधु कोचिंग क्लासेस पर आज थोड़ा सा अलग टॉपिक है। कहिए क्यों? क्योंकि आपके पाठ्य पुस्तक में जो संकलित लेखक हैं और उनकी रचनाएँ हैं वो मैं लेकर के आया हूँ। अब आप पूछेंगे कि इनकी क्या जरूरत है? अरे इन्हीं की जरूरत है भैया, क्योंकि यही आने हैं, यहीं से लगभग दो तीन प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव में आते हैं। तो मान लो तुम दो नंबर पक्का, ये दो नंबर का काम आज कर लो, है ना, एक नंबर दो नंबर का काम कर लो आज, मतलब मिल जाएँगे तो बहुत अच्छी बात है। चलो भाई, क्योंकि आप ये अनुभव करेंगे, पुराने प्रश्न पत्र उठाकर देखेंगे तो ये आपको प्रतीत होगा कि लगभग आपके जो पाठ में संकलित लेखक हैं वो लगभग आपकी पाठ्य पुस्तक में जो संकलित लेखक हैं उनमें से एक दो प्रश्न आपको मिलेंगे देखने को। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट की श्रेणी में आते हैं। सामान्य और साहित्य हिंदी वाले विद्यार्थी सभी देखें तो समझ में आएगा उनको कि यहाँ से जरूर आएँगे, ठीक है। चलो देखिए, पहले वासुदेव शरण अग्रवाल हैं जिन्होंने राष्ट्र का स्वरूप लिखा है, और 30% से मतलब नहीं है, जो हट गया वो भी पढ़ लो, क्योंकि रचनाएँ ऑब्जेक्टिव में आ सकती हैं। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल ने पृथ्वी पुत्र लिखा, भारत की एकता लिखा, कल्प वृक्ष लिखा, कल्पधारा, वागधारा और माता भूमि। ये इनकी छह रचनाएँ आपको रट लेनी है, ठीक है। पृथ्वी पुत्र, कल्पलता, भारत की एकता, वागधारा, कल्प वृक्ष और माता भूमि। इनको कैसे रटेंगे? आपको रट्टा मारना। पृथ्वी पुत्र वासुदेव शरण अग्रवाल, कल्पलता वासुदेव शरण अग्रवाल, भारत की एकता वासुदेव शरण अग्रवाल, वागधारा वासुदेव शरण अग्रवाल, कल्प वृक्ष वासुदेव शरण अग्रवाल, माता भूमि वासुदेव शरण अग्रवाल। तो अब आपसे पूछा जाएगा कल्पलता किसकी है? हजारी प्रसाद द्विवेदी की भी है और वासुदेव शरण अग्रवाल की भी है, तो ये दोनों में कंफ्यूज मत होइए। अगर ऑप्शन दोनों है तो कोई एक लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पृथ्वी पुत्र, भारत की एकता, वागधारा और माता भूमि, ये और देखिए कल्पवृक्ष आ भी चुकी है, 2000 जेड सी पेपर में आ चुकी है ये रचना। तो मैंने कहा ना आपसे कि एक आध मिल जाएँगी आपको। चलिए जैनेन्द्र कुमार की देखिए, जैनेन्द्र कुमार जिन्होंने लिखा भाग्य और पुरुषार्थ, जड़ की बात, प्रेम और परिवार, परख, त्यागपत्र, जयवर्धन, पाप और प्रकाश दुखदा, नीलम देश की राजकन्या और पूर्वोदय। ये दस रचनाएँ जैनेन्द्र कुमार की हैं, तो इनको आप समझ लीजिए, ठीक है। भाग्य और पुरुषार्थ, थोड़ा सा पहली ट्रिक बन रही है, भाज प्रेम पर त्याग, भाज प्रेम पर त्याग जय, ठीक है, भाज प्रेम पर त्याग जय, ये वाली ट्रिक बन रही, थोड़ी सी छह छह रचनाओं तक बन रही है, बाकी आप बना लीजिए। तो भाज का भाज का मतलब भाग्य और पुरुषार्थ, जा का मतलब जड़ की बात, प्रे से मतलब प्रेम और परिवार, और माँ का पा का मतलब है पर, परख, है ना, पर का मतलब क्या है, परख है, त्याग का मतलब त्याग पत्र है, और जय का मतलब जयवर्धन हो गया।
ठीक, बाकी कहानियां आप रट सकते हैं, भाग्य और पुरुषार्थ, जड़ की बात, प्रेम और परिवार, परख, त्यागपत्र, जयवर्धन, पाप और प्रकाश, सुखदा, नीलम देश की राजकन्या, पूर्वोदय। चलो ये जैनेन्द्र कुमार की हो गई। अब कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, बहुत इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, है ना। तो जिंदगी मुस्कराई, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, माटी हो गई सोना। जब जिंदगी मुस्कराई तो क्या हो गया? माटी हो गई सोना। लिखने वाले कौन? कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। जब जिंदगी मुस्कराई तो माटी हो गई सोना, और धरती के फूल महके आंगन चहके द्वार। धरती के फूल आंगन में महकने लगे, है ना। धरती के फूल, जब जिंदगी मुस्कराई तो माटी सोना हो गई, जिंदगी मुस्कराई तो माटी सोना हो गई, और धरती के फूल आंगन में महकने लगे। भूले बिसरे जो चेहरे थे वो आकाश के तारों में दिखने लगे। जब ही जब दीप जले तब क्षण भर के लिए बोलने लगे और मुस्कराने लगे। ऐसी कहानी गढ़ करके आप रचना को याद कर सकते हैं, है ना। तो जिंदगी मुस्कराई, माटी हो गई सोना, धरती के फूल महके आंगन चहके द्वार, भूले बिसरे चित्र, भूले बिसरे चेहरे, है ना। अगर भूले बिसरे चित्र आ जाए ना, भूले बिसरे चित्र, तो वो भगवती चरण वर्मा का उपन्यास है। भूले बिसरे चेहरे आ जाए तो ये कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का है। आकाश के तारे, दीप जले शंख बजे क्षण बोले कण मुस्काए हो कन्हैया। ऐसे याद करो यार, कैसे भी याद हो जाए ना, कैसे याद हो जाए, रट्टा मारते रहो। मतलब माँ बात ये हमको याद करना है, हमको याद करना, हमको एग्जाम में टॉप करना है, इसलिए याद करो कैसे भी, रट के, गा के, नाच के, उछल के, कूद के, मन में, अंतर मन में, जैसे याद हो जाए वैसे याद कर दो। मतलब बोर्ड का मतलब क्या है कि याद करो। अब देखो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का आया। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचनाएं हैं अशोक के फूल, आलोक पर्व, कबीर, सूरदास, साहित्य का मर्म, पुनर्नवा, हिंदी साहित्य की भूमिका, विचार प्रवाह, कुटज, अनामदास का पोथा, बाणभट्ट की आत्मकथा और चारुचंद्र लेख, हिंदी साहित्य का आदिकाल। तो आप ऐसे पढ़ेंगे, अशोक के फूल आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, आलोक पर्व आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, विचार प्रवाह आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, कबीर, कुटज, सूरदास। अब कबीर सूरदास तो किसने लिखा, यानी इन पर आलोचना लिखी है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो कबीर और सूरदास किसने लिखी? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। अनामदास का पोथा, साहित्य का मर्म, बाणभट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा, चारुचंद्र लेख, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल। ठीक, चलो Pandit Deendayal Upadhyay, P D D D U, है ना, Pandit Deendayal Upadhyay, P D D U, Pandit Deendayal Upadhyay.
सम्राट चंद्रगुप्त, जगत गुरु शंकराचार्य, अखंड भारत क्यों, राष्ट्र जीवन की समस्याएँ, राष्ट्र चिंतन, राष्ट्र जीवन की दिशा। देखो अब राष्ट्र से इन्होंने तीन लिखी, कौन कौन सी? राष्ट्र जीवन की समस्याएँ पंडित दीनदयाल उपाध्याय, राष्ट्र जीवन की समस्याएँ पंडित दीनदयाल उपाध्याय, राष्ट्र जीवन की दिशा पंडित दीनदयाल उपाध्याय, राष्ट्र चिंतन। तो जो भी राष्ट्र से आए ना, तो पंडित डीडीयू ने किया है ना, पंडित डीडीयू। राष्ट्र के बारे में अगर रचना आ जाए तो पंडित डीडीयू। राष्ट्र जीवन की समस्याएँ, राष्ट्र जीवन की दिशा, राष्ट्र चिंतन, तीन प्रकार के राष्ट्र की बात कही है। राष्ट्र जीवन की समस्याएँ रचना लिखी, राष्ट्र जीवन की दिशा, राष्ट्र चिंतन, अखंड भारत क्यों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, सम्राट चंद्रगुप्त, जगत गुरु शंकराचार्य। ये पीडीएफ पाने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं कर पाते हैं तो इसके स्क्रीनशॉट लेते रहिए, लिखते रहिए, ठीक है, नोट्स जरूर बनाइए। आप देखिए प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की चार याद कर लो, साहित्य और समाज, वैचारिकी, मेरे विचार, भाषा और आधुनिकता। तो भाषा और आधुनिकता तो आपके पाठ्यक्रम में है ही, है ना, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की। और वैचारिकी, साहित्य और समाज, मेरे विचार, मेरे विचार, और इसी मेरे विचार से विचार के बाद बन गया वैचारिकी, है ना, साहित्य और समाज, भाषा और आधुनिकता, ये याद करो। हरिशंकर परसाई, देखो 2020 जेड बी में आया, हमने बताया ना आपको एक दो मिलेंगे आपको पेपर में। तो जैसे उनके दिन फिरे, रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, भूत के पांव पीछे, सदाचार का तावीज, शिकायत मुझे भी है और निंदारस। तो निंदारस तो आपके पाठ में थी, आपके पुस्त-, पाठ्य पुस्तक में ही है, लेकिन 2021 में हट गया है। लेकिन फिलहाल आपको रचनाएँ हरिशंकर परसाई की याद कर लेनी है, है ना, हो सकता आ जाएं। तो जैसे उनके दिन फिरे, रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, सदाचार की तावीज, निंदारस, भूत के पांव पीछे और शिकायत मुझे भी है। लास्ट है और मोस्ट है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। मैं आपको एक वादा करता हूं और एक दावा भी करता हूं कि इसमें से एक रचना इस बार आएगी, बिल्कुल पक्का है, बिल्कुल 100% श्योर है। तो बिल्कुल रेड आइए, India 2020 vision for the new millennium 1998 में लिखी गई है ना। तो इंडिया 2020 ऐसे याद कर लो, इंडिया 2020, भारत 2020। अगर ये हिंदी वर्जन भी आ जाए ना भारत 2020, तब भी मत छोड़िएगा। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का है a vision for the new millennium. भैया अंग्रेजी हमको आती नहीं, इसका अनुवाद क्या होगा अपन को नहीं मालूम। विंग्स ऑफ फायर, अग्नि की पंख, है ना, यही तो होगा, अग्नि के पंख। चलिए, एन ऑटोबायोग्राफी। अगर आपसे ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा किस नाम से प्रकाशित हुई है, तो विंग्स ऑफ फायर, है ना, विंग्स ऑफ फायर।
अग्नि की उड़ान हिंदी वर्जन, देखो अग्नि की उड़ान कहो चाहे विंग्स ऑफ फायर कहो, है ना, अग्नि की उड़ान कहो चाहे विंग्स ऑफ फायर कहो, ये हिंदी में भी इनकी आत्मकथा लिखी गई, आ, मतलब अनुदित हुई। Ignited minds, ignited minds unleashing the power within India 2002 में लिखी गई है। आरोहण प्रमुख स्वामी जी के साथ मेरा आध्यात्मिक सफर। तो ये पांच रचनाएं अपने प्यारे राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति और पूजनीय, हमेशा श्रद्धेय हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी, जिन्होंने हिंदुस्तान में कुरान और भगवत गीता दोनों पढ़ी हैं। मैं उनको सलाम करता हूं। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम एक महान वैज्ञानिक थे और एक महान राष्ट्रभक्त थे। हम इन्हें कभी भुला नहीं सकते। इनके जैसा व्यक्ति तो शायद दुनिया में अब दोबारा आए, तो इनको, इनकी रचनाएं कभी ना भूलिएगा। और मौका मिले तो आप पढ़ भी लेना अग्नि की उड़ान। ये आत्मकथा है, अपनी कथा लिखी है अब्दुल कलाम जी ने, है ना, विंग्स ऑफ फायर जिसको बोलते हैं ना, ऑटोबायोग्राफी है ना। और इंडिया 2020 भी पढ़ लेना, vision, a vision for the new millennium, और इग्निटेड माइंड्स, है ना। <clears throat> तो ये unleashing the power within India और आरोहण प्रमुख स्वामी जी के साथ मेरा आध्यात्मिक सफर। तो कैसा लगा आज की रचनाएं? और बच्चों, हम आपके लिए एक जल्द ही सीरीज लेके आ रहे हैं। सीरीज का मैं एक ही वीडियो लाऊंगा और वो मास्टर वीडियो होगा। वो मास्टर वीडियो काहे का होगा? वो आपका एक क्वेश्चन बैंक का जो भी बहुविकल्पीय प्रश्न है लगभग राजीव प्रकाशन की, तो मैं उसके सारे बहुविकल्पीय लेकर के आऊँगा। ढेर सारे बहुविकल्पीय होंगे, उनको भी एक मास्टर वीडियो होगा, तो उसमें आप पढ़ लेना, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार शेयर कर देना है, शेयर इसलिए कीजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। सीक्रेट किसी को मत बताना, लेकिन शेयर जरूर कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद।